दोस्तों प्रगिनेंसी किसी भी महीला के लिए एहम समय होता है इस दोरन महीला के साथ-साथ गर्व में परल रहे सीशु पर विशेज ध्यान देनी की ज़रुरत होती है यही कारण होता है महीला और गर्व में परल रहे सीशु में होने वाले हर बदलाव पर डॉक्टर नजर रखता है ऐसे में कई तरह कि जाच कराने की सलाथ दी जाती है इनी में से एक है ट्रिपल मार्कर टेस्ट दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेगे कि ट्रिपल मार्कर टेस्ट क्या होता है यह कब और कैसे कराते हैं और कौन-कौन से महिलाओं को ट्रिपल मार्कर ट बीजे तो मैं हूँँ सीवं और आप देख रहे हैं तो चेलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि ट्रिपल मार्कर टेस्ट क्या होता है तो ट्रिपल मार्कर टेस्ट एक ब्लड टेस्ट होता है इसे कैटरिन टेस्ट के भी नाम से जाना जाता है किसी सो को कही डाउन जिंड्रोम रिर की हैट भी और ब्रेंग से रिलेटेड कोई समस्य तो नहीं है यद रिजल्ट पॉच्टिव आता है तो समय रहते बच्चे का इलाग सुरू कर दिया जादा है ताकि आगे चल के कोई प्रॉब्लम नहो सके और दोस्तो यह ट्रिस्ट प्रिगिनेंसी के दूसरी तीमाही यानि सेकेंड ट्रेमिस्टर में कराये जाता है दोस्तो वैसे तो ट्रिपल मारकर ट्रिस्ट हर महिला को कराने की जरूरत नहीं होती है तो जानते हैं ऐसे कौन से महिला होती हैं जिनको डॉक्टर टिपल मारकर टेस्ट कराने की सलाह देते हैं तो दोस्तो जिस गर बहुती महिला की उम्र 35 साल से अधिक होती है उसे टिपल मारकर टेस्ट कराने की सलाह डॉक्टर दे सकते है और यदि pregnancy के समय किसी भी महिला को diabetes है या उसका इलाद चालना है तो ऐसे में भी डॉक्टर आपको triple marker test कराने को बोल सकता है दोस्तो कुछ महिला ऐसी होते हैं जिनके परिवार में कोई न कोई सदसे ऐसा होता है जिसको जन्म में down syndrome जैसे समस्या फेस करने पड़ी हो ऐसे केस को देखते हुए डॉक्टर आपको triple marker test कराने की सलाव दे सकता है दोस्तो अब जानते हैं कि triple marker test में ऐसे तीन test कौन से include होते हैं जिसकी वज़े से सिसु में हो रही हर समस्या का पता चलता है तो दोस्तो जानते हैं जो दूसरा test होता है और जो तीसरा test होता है पहले से वीडियो बना दिया है जिसमें मैं ने आपको बहुत ही सारा अलभासा में बताया कि AFP और Beta and CG टेस्ट क्या होते है तो दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे वाव वीडियो नहीं देखे हैं तो आप परे डिस्किप्शन बॉक्स में जाकर वाव वीडियो देख सकते हैं और अब Last Point में जानते हैं कि टिपर मारकर टेस्ट कराने के लिए आपको कितना खर्चा आ सकता है तो इसके लिए आपको 1000 रुपए से लेकर 4000 रुपए तक खर्च करने पर सकते हैं यह लागत सहर, डॉक्टर और अस्पतार के अधर पर कम यह ज़्यादा हो सकती है तो दोस्तों आप लोग बताईए कि यह वीडियो आपको करेंसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबारन ना भूले थैंक्यू